दोस्तो कभी हार न मानना एक अद्भुद गुण है जो किसी भी व्यक्ति को सफलता की ओर ले जा सकता है। ये वह शक्ति है जो हमें चुनोतियों का सामना करने और अपने लक्षियों को प्राप्त करने में मदद करती है। द्रिणता के बिना हम आसानी से हार मान सकते हैं और अपने सपनों को छोड़ सकते हैं। इस वीडियो में हम कभी हार न मानने की शक्ती और इसके महत्व के बारे में जानेंगे। हम इस गुण के कुछ प्रसिद्ध उदाहरण को भी देखेंगे और सीखेंगे कि हम इसे अपने जीवन में कैसे विकसित कर सकते हैं। चाहे अपने लक्षियों को प्राप्त करने के लिए आवश्यक है। तो आईए, इसे आज की बौध कहानी के माध्यम से समझते हैं कि दृड़ता क्या है और यह हमारे जीवन में कैसे परिवर्तन ला सकती है। एक बार एक बहुत ही दुखी व्यक्ति एक महात्मा के पास आकर कहता है। मुश्किल हो गया है। अब आप ही बताईए कि ऐसे वक्त में मैं जिन्दा रहूं तो कैसे रहूं? कैसे अपने परिवार को खुश रखूं? कृप्या करके कोई साधारन सा तरीका बताने की अनुकंपा करें ताकि मैं आसानी से समझ सकूं क्योंकि मैं बहुत पड़ा अगर आप बड़ी बड़ी ग्यान की बातें करेंगे तो शायद मैं कभी समझ भी नहीं पाऊंगा। कोई भी पेड या कोई भी घास पनप नहीं पाती है। तुम मेरा एक काम करो, उसके बाद मैं तुम्हें तुम्हारे सवालों के जवाब दूँगा। तुम साथ दिन तक रोज उस पहाड़ी पर जाओ और उस चीटियों के घर को तहस नहस कर दो, उसको तोड़ दो, जब उसको कुछ समझ में नहीं आया था कि महात्मा जी ऐसा क्यों करवा रहे हैं, वह तो उन चीटियों पर अन्याय कर रहे हैं, उनका घर तुड़वा रहे हैं, उन्हें नुकसान पहुचा रहे हैं, आखिर कौन महात्मा ऐसा करेगा। लेकिन फिर भी उस महात्मा की बात मानत अगले दिन से ही पहाडी पर जाना शुरू कर देता है। जल्द ही चीटियों में हाहाकार मच गया। वह इधर उधर दोडने लगी। अभी तक जो कतार में चल रही थी अब वह बिखर गई और इधर उधर अपनी जान बचाने के लिए भागने लगी। थोड़ी देर में घर तूट गया और सारी चीटियां इधर उधर उधर में पोचा कि अब तो उन चीटियों का घर तबाह हो चुका है अब वहाँ वापस जाने से क्या प्रयोजन है अब क्या फाइदा होगा क्यूंकि चीटियों का घर तहस नहस करने के लिए महात्मा जी ने कहा था जो मैं कर चुका हूँ। लेकिन फिर कुछ सोचकर अगले दि देखकर चौक जाता है कि उन चीटियों ने फिर से अपना घर उसी जगह पर बना लिया था और अब वह फिर से अपने घर के लिए सामान इकठा करने में जुटी हुई थी। चीटियों में हलचल मच गई और थोड़ी देर में वह चीटियां इधर उधर अपनी जान बचाने के लिए भागने लगी। पिर से अपने घर लोट आया। वह फिर से उसी पहाडी की ओर निकल जाता है। उसने निश्चे किया कि यहां से वह सीधा उसी महात्मा के पास जाएगा और उनको यह सारी खबर बता देगा। जब वह वापस मुड़कर उस पहाडी से उस महात्मा की कुटिया की तरफ जाने लगा तो उसने देखा तो अचानक उसकी नजर एक और घरोंदे पर पड़ी। जो कि चीटियों का ही बनाया हुआ था। मतलब की वह घरोंदा चीटियों ने ही बनाया था और अब वह चीटियां नए घर में वास कर चुकी थी। यह नया घर उनके पुराने घर से थोड़ी ही दूरी पर था और जब उस युवक की नजर उस घरोंदे पर पड़ी तो उ पहुँचा तो चीटियां उसी तरह अपने कार्य में लगी हुई थी। अपने लिए खाना इकठा कर रही थी और अपने घर में जमा करती जा रही थी। जो पुराना घर तूटा था, वहां भी अनाज के कण बचे हुए थे, और चीटियां वहां से भी अनाज इकठा करकर के वापस अपने नए घर में ला रही थी. अब यहां पर फिर से युवक का मन थोड़ा कमजोर पड़ गया, क्योंकि वह खुद भी कमजोर था, खुद भी वक्त कमारा हुआ था, इसलिए उसके मन में उन चीटियों के प्रती दया का भाव उमड रहा था, उनके उपर उसे दया आ रही थी, वह चाहता था कि उनकी करें, लेकिन वह उल्टा उनको नुकसान पहुँचा रहा था, लेकिन उस महात्मा की बात को याद करते हुए, उसने फिर से उस घर को तोड़ने का निश्चे किया, और उसने इस बार बड़ी ही सावधानी के साथ बिना किसी चीन्टी को कोई नुकसान पहुँचाए, वह अखिरकार उसने उस घर को भी तबाह कर दिया, और उस घर को तबाह करने के बाद वह बड़े ही दुखी मन से, इस बार वह पहले से भी ज्यादा दुखी था, क्योंकि उसने उनका नया घर भी तोड़ दिया था, वह उन चीटियों को बसने ही नहीं दे रहा था, और वह अ अब अपने आप को शैतान या दानव समझने लगा था। लेकिन फिर भी उस महात्मा की बात को मानते हुए वह अपने घर पर दुखी मन से वापस आ गया। और अगले दिन सुबह सुबह वह फिर से वहाँ पर पहुँच गया। वह यह देखकर फिर से आश्चर्य चकित रह जाता है कि इस बार चीटियों ने एक और नई जगह पर अपना घर बना लिया था। वह पहले से भी ज्यादा ऊर्जा के साथ काम कर रही थी और उन्होंने एक रात में पहले से भी बड़ा घर बना लिया था और अब वह फिर से अपना अनाज और खाना एकठा करने में जुटी हुई थी। यह देखकर उस आदमी को लगा कि यह चीटियां किस मिट्टी की बनी हुई है। मैं इनको बार बार यहां से भगाने की कोशिश कर रहा और यह वही पर अपना घर बना लेती है। क्या इनको पता नहीं है कि मैं इन्हें यहां पर कभी भी बसने नहीं दूँगा। यह चीटी है। दिखने में इतनी छोटी है लेकिन फिर भी यह मुझसे हार नहीं मान रही है। बड़े ताज्जुब की बात है। और इस बार उसने गुसे में उस घर को तहस नहास करना शुरू कर दिया। लेकिन इस बार तहस नहास करते हुए कुछ चीटियां वही पर मर गयी। उसके पैरों तले कुचल दी गई। कुचलने के बाद जब वह अपने अहंकार से बाहर आया तो उसने देखा कि गुसे में उसने उन को कितनी क्षती पहुचा दी है। उसका मन पश्चाताप से भर गया और वह रोता हुआ अपने घर की तरफ बढ़ गया। रात में सोते वक्त उसने सोचा कि मैं उन चीटियों पर बहुत ज्यादा अत्याचार कर रहा हूँ। अब इससे ज्यादा अत्याचार मैं नहीं कर पा आज वह उनकी मदद करना चाहता था और जब वह वहाँ पर पहुचा तो चीटियां फिर से अपने नए घर को बनाने में जुटी हुई थी। उसने बड़ी ही दया के साथ उन चीटियों को अपना लाया हुआ आटा खिलाया और अगले तीन दिनों तक वह ऐसा ही करता रहा जो इंसान पिछले चार दिनों से चीटियों को नुकसान पहुचा रहा था अब वही इंसान उन्हें मदद कर रहा था। वह रोज सुबह जाता और उन चीटियों को अपने हाथों से आटा खिलाता। मैं समझ सकता हूँ कि मैंने आपका काम पूरा नहीं किया और इसके बदले आप मुझे वह तरीके भी नहीं बताएंगे जो कि मुझे मेरे बुरे समय से बाहर निकाल सकते हैं लेकिन मुझे इसका कोई दुख नहीं है। और यह कहकर वह महात्मा उस युवक के लिए पानी लेकर आते हैं। पानी पिलाने के बाद महात्मा उस युवक से पूछते हैं कि तुम मुझे यह बताओ कि आखिर तुम उन चीटियों का घर तबाह क्यों नहीं कर सके। वह चीटियां तो छोटी-छोटी हैं और तुम इतने विशाल हो फिर भी तुम उन छोटी-छोटी चीटियों का घर तबाह नहीं कर पाए। कहां है तुम्हारी शक्ति? तुम्हारा बाहु बल? इसका जवाब देते हुए उस युवक ने कहा कि हे गुरूवर। मैंने उन चीटियों का घर तबाह कर दिया था, बार-बार किया था। एक बार तो अपने गुस्से में उन चीटियों को भी मैंने हानी पहुँचा दी लेकिन जिस दिन मैंने उनको हानी पहुचाई, उसी दिन मेरे को लगा कि मैं उनको क्यों हानी पहुचा रहा हूँ, क्यों इनको इतनी तकलीफ दे रहा हूँ, और उसी दिन से मैंने उनको नुकसान पहुचाने की बजाए उनकी सहायता करनी शुरू कर दी। यह सुनकर उस चीटियों से कुछ सीख ले सकूँ, तुम्हें क्या सीख मिली उन चीटियों से, क्या मुझे बता सकते हो, यह सुनकर उस युवक ने पूरी कहानी बया कर दी, पूरी कहानी सुनने के बाद महात्मा ने मुस्कुराते हुए कहा, कि बेटा, तुमने जो महसूस किया, मैं वही दिखाना चाहता था, वो ये थी कि तुमने कितनी ही बार उनके घर को तोड़ने की कोशिश की, कितनी ही बार प्रयास किया कि उनका घर तबाह हो जाए, लेकिन वह हर बार अपना नया घर बना लेती थी, उन्होंने कभी भी हार नहीं मानी, अगर वह हार मान लेती तो चीट पिंकार्य शीलता का नाम है, कर्म शीलता का नाम है, लेकिन हम मनुष्य एक दो बार हार मिलने पर ही तूट जाते हैं, हताश हो जाते हैं और फिर जीवन में प्रयास ही नहीं करते और कुछ लोग दो अपनी जिन्दगी को खत्म करने पर उतारू हो जाते हैं। जीवन के लिए हमेशा संघर्ष करता रहता है, लेकिन वहीं पर दूसरी तरफ हम मनुष्य एक दो बार हताश होने पर ही अपना जीवन खत्म कर लेते हैं। ये तुम उन चीटियों से देख चुके हो। देखने में तुम से कितनी छोटी है वह चीटियां और तुम इतने बड़े हो। लेकिन उनका मन तुम्हारे मन से इतना बड़ा है, इतना विशाल है, इतना दृढ संकल्प है कि इतनी बार घर तूटने पर भी उन चीटियों अधने कभी हार नहीं मानी, दूसरी सीख यहां से लेने की थी, वह यह थी कि जब भी हमारे उपर बुरा समय आता है, हमें लगता है कि यह समय कभी नहीं जाएगा, यह समय मेरे जीवन को बरबाद कर देगा, मुझे कभी नहीं जीने देगा, और अपने इन ही खयालों से ज लेकिन कब तक पहुँचाएगी, अगर हम बार बार फिर से उठकर फिर से नया प्रयास करते रहेंगे, तो प्रकृती भी हमारे सामने घुटने टेक देगी, और वह भी एक दिन हमारे उपर दयावान हो जाएगी, और वह हमें सब कुछ देने लगेगी, जिसकी हमने कभी क पालू हो गए, क्यों हुए? क्योंकि तुमने देखा कि वह चीटियां हार ही नहीं मान रही है, इसी तरह अगर तुम भी अपने जीवन में कभी हार नहीं मानोगे, तो एक ना एक दिन ये प्रकृती तुम्हें वह सब कुछ देगी, जो तुम अपने जीवन में पाना चाह जरूर देगी, तो दोस्तों कैसी लगी आपको ये कहानी आप हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताना और अच्छी लगी हो, तो इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना, तो चलिए मिलते हैं ऐसी ही कोई नई कहानी में कोई नए मैसेज के साथ, तब तक के लिए अपन खयाल रखें, धन्यवाद, नमो बुद्धाए